Hi friends, welcome to Mydvija. Baby biting, बच्चा nipple पे काट रहा है because बच्चे के दांत आ रहे हैं, उसे दर्द हो रहा है। कभी ऐसा हम लोग फील करते हैं बस मेरे बच्चे को भूख नहीं लगना चाहिए। और ये जो पूरा साइकिल है ये बहुत सारे मदर्स को बहुत सारे कंफ्यूजन्स में डाल देता है। तो आज के पर्टिकुलर वीडियो में जानेंगे baby biting उस वक्त जब भी बच्चों के दांत निकाल रहे हैं, या तो फिर बच्चा बहुत जोर जोर से बाइट कर रहा है और जिससे nipple के ऊपर तकलीफ हो रहा है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो आप लोग को पता होना चाहिए, personally nipple cracks specially initial days में क्यों होता है, आप उसके लिए क्या रेमेडीज कर सकते हो, उसके लिए आप उसको कैसे रोक सकते हो, उस सब के ऊपर हम लोग एक सेपरेट वीडियो कर चुके हैं जो मैं यहाँ पर लिंक कर रही हूँ। आज हम लोग बात करेंगे nipple biting. Nipple biting से जो दर्द होता है उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं। मेरे दो डॉटर्स है, बड़ी वाली डॉटर 10 साल की है, छोटी वाली डॉटर साढ़े छः साल की है। मुझे पर्सनली मेरा breastfeeding जर्नी बहुत ज़्यादा स्मूथ था। यस, मुझे nipple क्रैक्स हुए थे पहले 15-20 दिन में बच्चा पैदा होने के बाद, because wrong latching था वहां पे। उसके बाद मुझे वो तकलीफ कभी भी नहीं हुआ। क्यों पता है? Because मेरी बच्चियों को दांत ही आए ट्वेंटी सेकेंड मंथ के आसपास। सो, उन दोनों को डिलेड teething था। तो दांत आते वक्त जो भी बच्चों को तकलीफ होती है, बच्चा काटता है, आते हुए छोटे-छोटे दांतों के साथ जो बच्चा nipple पे काटता है, ये एक्सपीरियंस मुझे पर्सनली नहीं है। But being a lactation expert मुझे बहुत सारे मेरे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि श्रेया मेरे breastfeeding बहुत अच्छे से चल रहा है, मुझे कभी कोई तकलीफ नहीं है, मेरे बच्चे का लैचिंग सही था, मेरा मिल्क फ्लो सही है, मेरे बच्चे के साथ मेरा रूटीन बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। और सडनली बच्चा 9 महीने का, 10 महीने का, 11 महीने का, जब भी कभी आपके बच्चे को दांत आएगा, यूजुअली दांत थर्ड फोर्थ मंथ से लेके करीब 13-14 महीने तक जो डिलेड teething होता है, इसके बीच में कभी भी दांत आ सकते हैं। मेरा तो उससे भी लेट था, ये बात और है। बट दांत आने के दौरान बच्चा जब भी जोर से nipple पे काटता है तो पहला थॉट माँ के दिल में आता है, आ बैठने से पहले अभी तो ये काटेगा यार, कैसे breastfeeding करेंगे, बहुत दर्द हो रहा है। इनफैक्ट मैंने माओ को देखा हुआ, ये मैं इनिशियल 15 दिन में मुझे भी होता था, breastfeeding के लिए बैठती थी ना तभी दिल करता था मत अभी दुखेगा। सो, दुखने के पहले ही यार, मैंने बच्चे को अब तक लिया भी नहीं है, लेकिन मुझे पता है कि दर्द होने वाला है और मेरा पहले से ही दिमाग कैलकुलेट करने लग जाता है, अभी बच्चे को मिलूंगी, अभी बच्चा दर्द करेगा, अभी बच्चा काटेगा। तो ये हर उस माँ के दिल में जाता है जो baby biting एक्सपीरियंस कर रहा है, स्पेशली दांत आते वक्त।
Teething related concerns, teething related बच्चे को जो इरिटेशन होता है उसको आप लोग कैसे कम कर सकते हो, उसके रिलेटेड वीडियो में यहाँ पर लिंक करी हूँ, वो वीडियो आप लोग एक बार सेपरेटली देख लेना। अभी breastfeeding कन्फ्यूजन्स पे आते हैं। एक मेजर कन्फ्यूजन्स जो पेरेंट्स मदर्स को होता है, बच्चा काटने लग गया मतलब अभी बच्चे को breastfeeding में इंटरेस्ट नहीं है, बच्चे को सिर्फ खेलने में इंटरेस्ट है, तो क्या breastfeeding बंद कर देना चाहिए? The answer is no. Baby biting ये teething के स्टेज में जब भी बच्चे को होता है तभी उनका ओरल डेवलपमेंट तभी के लिए इन्वॉल्व है। याद रखो, इसके लिए अमेजिंग टिप्स और आप उस चीज़ को कैसे रोक सकते हो वो भी हम लोग आज के ही वीडियो में शेयर करेंगे। But this is very important कि बेबी बाइट कर रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि अभी दूध नहीं निकलता होगा, अभी बच्चे को इंटरेस्ट ही नहीं है, बच्चे को तो खेलना है तो मैं breastfeeding बंद कर देती हूँ। नहीं करना है ऐसा। आप लोग अगर नौ, दस, ग्यारह महीने तक breastfeeding कर रहे हो मतलब आप बहुत सारे स्टेजेस क्रॉस कर चुके हो। इसका मतलब ही यही है कि आप अपने आप में खुद के दिल में झाँक के बोल सकते हो, अरे हाँ नींद कवर नहीं हो रहा था मैंने वो कोप अप कर लिया, मेरे बच्चे ने इनिशियल डेज में लैच नहीं हो रहा था मैंने वो कोप अप कर लिया, फिर मेरे बच्चे का जैसे जैसे डेवलपमेंट हुआ, क्रैंकीनेस हुआ, माइलस्टोन हुआ, मैंने वो कोप अप कर लिया। तो teething भी एक स्टेज है जो आप लोग बहुत अच्छे से कोप अप कर लोगे। सो, जब भी बच्चा बाइटिंग करता है nipple के ऊपर, इसका मतलब ये नहीं है कि breastfeeding स्टॉप करना है। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। सेकेंड चीज़, बहुत सारे मदर्स को ऐसा लगता है कि बच्चे को फीड कर रहे हैं तभी दुख रहा होगा because बच्चे को दांत आ रहे हैं और आप देखते नहीं हो nipple की तरफ। अब इनिशियल पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना हर नई माँ nipple को, लैच को, ब्रेस्ट को बहुत ध्यान से देखते हैं। फिर एक बार I think हम लोग सेट हो जाते हैं अपने रूटीन में और फिर ब्रेस्ट की तरफ उतना ध्यान नहीं देते हैं। तो सिर्फ दुख रहा है, बर्निंग हो रहा है, दुख रहा है, बर्निंग हो रहा है, ऐसे आप छोड़ नहीं सकते। आपको अगर बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो प्लीज़ आपके nipple को, nipple के नीचे का हिस्सा, nipple के साइड का हिस्सा बहुत अच्छे से देखो, क्या ये सिर्फ छोटू सा क्रैक है या बच्चे ने दांत से कोई बड़ा सा जख्म कर लिया। Because बच्चे के दांत बहुत शार्प होते हैं, अगर वो डीप कट गया तो यहाँ पे डीप जख्म हो सकता है। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ऑब्जर्व करना है। थर्ड थिंग, बहुत सारे मदर्स को ये कंसर्न होता है कि श्रेया मैं हाथ से प्रेस कर रही हूँ तभी थोड़ा बहुत खून भी निकल रहा है मेरे nipple पे से, क्या मैं बच्चे को फीड करवाना चाहिए? Because दूध में से अगर खून जा रहा है तो क्या कोई गलत हो जाएगा मेरे बच्चे के साथ, मेरे बच्चे के साथ कुछ बहुत बड़ा इशू हो जाएगा? तो ये क्वेश्चन बहुत सारे लोग हैं। सी, अगर वो वैसा क्रैक है जिसमें से माइल्ड खून निकल रहा है तो आप सिर्फ प्रेस कर दो, थोड़ा सा खून निकल जाएगा, फिर रूटीनली breastfeeding करो, कोई प्रॉब्लम नहीं।
अगर आप में से कोई ब्रेस्ट पंपिंग करता है और अगर बच्चे ने बाइट कर दिया है तो आप लोग को ऑब्जर्व होगा पंपिंग करते वक्त उस दूध के साथ खून निकल रहा है, खून वाला दूध निकल रहा है या सिर्फ खून भी निकल रहा है, तो बहुत सारे मदर्स को कंफ्यूजन हो जाता है कि अब इसका करना क्या है। जेन्युइनली स्पीकिंग कुछ नहीं करना है। फीडिंग कर रहे हो तो फीडिंग करते रहो, वो जख्म हील करने के तरीकों के साथ हम लोग वो एंड में डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग पंप कर रहे हो तो पंप करते रहो, जब भी बहुत ज़्यादा खून वाला दूध दिख, दूध दिखता है वो फेंक दो, पंप करो, जैसे जैसे वुंड हील हो जाएगा वो ऑटोमेटिकली नॉर्मल मिल्क आने लग जाएगा। फोर्थ थिंग, बहुत सारे मदर्स को ऐसा लगता है कि क्या मुझे ब्रेस्ट फीडिंग पूरी तरह से स्टॉप कर देना चाहिए अगर बच्चे ने इतना डीपली काटा है तो एटलीस्ट चार पाँच दिन के लिए जख्म ठीक होने तक। और आप क्या दोगे बच्चे को? शायद लैक्टोजन दे सकते हैं, पाउडर्ड मिल्क दे सकते हैं, एनिमल मिल्क दे सकते हैं, बॉटल दे सकते हैं। और स्ट्रिक्ट नो नो याद रखो, अगर सात आठ दिन के लिए बच्चे को फीडिंग कराना बंद कर दोगे तो मिल्क सप्लाई हैम्पर हो जाएगा और मिल्क सप्लाई वापस रीस्टार्ट करने के लिए बहुत बड़ा चक्कर लग जाता है। तो यस, nipple पे जख्म हो गई है, आपको दर्द हो रहा है, आंख में से आंसू जा रहा है, बोलना ठीक है, बट मैं उस फेज से जा चुकी हूँ, इनिशियल स्टेज में गई हूँ, teething के वक्त नहीं गई हूँ, बट मुझे पता है it's a very very painful process. But feeding, अगर फीडिंग में बहुत ज़्यादा तकलीफ है तो पंपिंग, बट आपको ब्रेस्ट फीडिंग बच्चे को देना या ब्रेस्ट मिल्क बच्चे को देना बंद नहीं करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आप लोगों को याद रखना है, because अगर वो चीज़ बंद कर दोगे तो बहुत अलग टाइप के निगेटिव साइकिल में चले जाओगे। So first of all the way I told you, no demand, less supply, supply कम हो आप गिल्ट में चले जाओगे, गिल्ट में चले जाओगे तो वापस आपको बुरा लगेगा, वापस वो सप्लाई को अफेक्ट करेगा। तो आप लोग को ऑब्जर्व करना है कि बेबी nipple पे बाइट भी करता है तो भी आप लोग को इस निगेटिव साइकिल में नहीं जाना है। Okay, last but not the least, अगर आपको तकलीफ ज़्यादा हो रहा है तो फिर आप लोगों को एक बार आपके आसपास जो भी लैक्टेशन एक्सपर्ट है उनसे बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो चेक करेंगे कि बाबा जख्म कितना डीप है, क्या हम लोग उसके लिए कुछ कर सकते हैं, क्या बच्चे का लैच गलत हो रहा है, teething रिलेटेड कुछ टिप्स है, and accordingly we can go ahead. Okay, so अभी हम लोग शेयर करेंगे exactly baby biting at the nipple avoid करने के लिए हम लोग क्या क्या कर सकते हैं, या ऑलरेडी अगर बाइट हो चुका है तो उसको हील करने के लिए हम लोग क्या क्या कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। First and foremost, understand breast feed for a quality time. इसका मतलब क्या है? इसके दो तरीके होते हैं। यूजुअली जब ये नौ, दस, ग्यारह महीने का बच्चा हो जाता है तो उसका मेजर न्यूट्रिशन ब्रेस्ट फीडिंग से नहीं मिल रहा है, बिकॉज सॉलिड खाना ऑलरेडी बच्चा बहुत सारा खा रहा है, बट ब्रेस्ट फीडिंग अपने आप में बच्चे को न्यूट्रिशन, इम्यूनिटी, सिक्योरिटी, बहुत सारे बेनिफिट्स है ब्रेस्ट फीडिंग के।
इसीलिए the breastfeeding has to continue. As per W H O आपको दो साल तक ब्रेस्ट फीड करना चाहिए। सो breastfeeding तो कंटिन्यू रहता है, बट बहुत बार स्पेशली इस ड्यूरेशन में वो कोजीनेस के लिए बच्चा ब्रेस्ट फीड करता है, सूदिंग के लिए फीड करता है। तो फीडिंग तो हो गया, माइट भी बच्चे को हार्डली दो चार मिनट का फीडिंग चाहिए, माइट भी दस मिनट का ही सिर्फ फीडिंग चाहिए, और उसके बाद बच्चा अपना मस्त खेलने के लिए सक किए जा रहा है, किए जा रहा है, किए जा रहा है, और उसके चक्कर में कभी-कभी बाइट हो जाता है, बिकॉज बच्चा खेल रहा है और बच्चे के गम्स में बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रहा है, तो बच्चा काट सकता है। तो आप लोग को ऑब्जर्व करना है, बच्चे का जब भी क्वालिटेटिव breastfeeding चालू है तब तक ही ब्रेस्ट फीड कराओ। जब भी आपको लगता है कि अभी क्वालिटेटिव breastfeeding नहीं चालू है तभी आपको breastfeeding स्टॉप कर देना। माइट बी दस मिनट, पंद्रह मिनट, पाँच मिनट, जब भी आपको ऑब्जर्व हो कि अभी बच्चा दूध नहीं पी रहा है, सिंपली nipple के साथ खेल रहा है, तो आपको वो चीज़ अवॉइड करना है। सेकेंड थिंग, यूजुअली <laughs> इतने बड़े बच्चों की मम्माज लोग जब भी ब्रेस्ट फीड करते हैं ना, वो लोग भी थोड़े कैजुअल होते हैं। तो आप इंस्टाग्राम चेक करोगे, यूट्यूब चेक करोगे, फेसबुक चेक करोगे, आपका ध्यान भी अब्रप्टली इधर उधर होता है। समटाइम्स uh, हम लोग uh, कुछ हाथ में काम लेके बैठ सकते हैं, माइट भी कुछ लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हो तो ये वर्क फ्रॉम होम चालू रख के भी आप लोग ब्रेस्ट फीड करा सकते हो आपके बच्चे के लिए। That one thing is no no. See, breastfeeding is a bonding moment. अगर उसमें से बॉन्डिंग ही निकाल दोगे then it becomes a mechanical moment. तो आप लोग को ऑब्जर्व करना है, जितना भी देर आपका बच्चा ब्रेस्ट फीड कर रहा है, प्रीफरेबली किसी भी और चीज की तरफ ध्यान मत दो। हाय मेरा बच्चा कैसे फीड कर दियो, आपको कैसे लग रहा है, मजा आ रहा है, आज आपको पता है मम्मा शाम में क्या बनाने वाली है। In either of the ways जिससे आपको लगता है आप आपके बच्चे को इन्वॉल्व रख सकते हो। बट इन्वॉल्व बच्चा सक करते रहेगा। ऑब्वियसली आप लोग इतने दिन फीड करा रहे हो, मतलब आपका लैचिंग सही है, आपका फ्लो सही है, तो ऑब्वियसली प्रॉपरली फीड हो जाएगा। थर्ड थिंग, श्रेया बच्चे ने अभी बाइट किया या मुझे दुखा, then what I should do. One of the very important thing is pinky finger या ये फिंगर को बच्चे के मुंह के साइड के हिस्से से आप अंदर डालते हो और ये उंगली एग्जैक्टली nipple और मुंह के बीच में जाना चाहिए और उंगली nipple के ऊपर दबा के nipple को बाहर निकाल दोगे। So you detach baby from latching. आप लैच छुड़वाते हो, breastfeeding बंद करते हो, बच्चे की तरफ स्ट्रेट देखते हो और बोलते हो नो। डिपेंड्स, अगर आपने आपके लाइफ में डिसाइड किया कि मैं नहीं वर्ड बच्चे को कभी नहीं बोलने वाली हूँ, तो फिर आप आपके स्टाइल में बच्चे को कर, कर सकते हो। नो बच्चा अभी आपने जो किया that's not okay, and then you give again proper feeding.
वापस काटा, अगेन सेम थिंग, साइड से उंगली डालो, रोको, निकालो, bite, no, this is not allowed. आप ये तीन चार बार करते हो, बच्चे को पता चलता है कि मेरा फेवरेट चीज़ नहीं मिल रहा है, दिल स्टॉप बाइटिंग। और दूसरा चीज़, वो एज बच्चों का वैसा है जहाँ पे बच्चों को फर्मनेस इन वॉइस पता चलता है, मेक देम अंडरस्टैंड कि नहीं करना है ये चीज़, और आप उसके साथ एक्शन भी करो, नो एंड रिमूविंग। तो अगर आप ये वापस करोगे तो I am going to remove it. So ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप हो सकता है। फोर्थ थिंग, अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो please use nipple shield. Breast feeding बंद मत करो। Nipple शील्ड मार्केट में बहुत सारे वैरायटी के मिलते हैं। हम लोग nipple शील्ड्स के ऊपर एक सेपरेट वीडियो कर चुके हैं, तो आप लोग nipple शील्ड खरीद के लेके आओ, वो आपके ब्रेस्ट पे लगाओ तो बच्चा nipple शील्ड पे सक करेगा, आपका ही दूध लेगा, आपका ही दूध पिएगा और वो बहुत कंफर्टेबली आगे जा सकता है। सो nipple बाइट के लिए nipple शील्ड, और nipple शील्ड का ही दूसरा नाम है nipple प्रोटेक्टर। तो बेसिकली आप लोग nipple को प्रोटेक्ट करने वाला ये चीज़ यूज़ कर सकते हो और फिर आपका breastfeeding कंटिन्यू कर सकते हो। पंपिंग, जैसे कि मैंने आप लोग को ऑलरेडी बोला कि पंपिंग अगर आप लोग कर रहे हो तो आप लोग को पंपिंग कंटिन्यू करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। So that's going to help to milk supply adequate रखने के लिए और बच्चे को भी प्रॉपर न्यूट्रिशन देने के लिए। Next thing, you must remember, बच्चे के दांत में झंझनाहट होती है, सेंसिटिविटी होता है, उनको बाइट करने का इच्छा होता है। ये कितने दिन का फंडा है? Usually usually four to eight days before teeth come और फोर टू एट डेज एक बार दांत आ जाने के बाद। तो ये जो दो से तीन हफ्ते का पीरियड है ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव हो सकता है, स्पेशली जब इनिशियल कुछ दांत आ रहे हैं। तो फिर आप लोगों को ध्यान में रखना है, तभी आप लोगों को सूदिंग ट्रिक करना है। जैसे कि आप लोग ध्यान में रख सकते हो, breastfeeding को बच्चे को लेने से पहले कोई मलमल का कपड़ा ले लो, हाथ के ऊपर रैप करो, उसको ठंडे पानी में डिप करो और बच्चे के गम्स के ऊपर डीप प्रेशर्ड मसाज कर सकते हो। इससे क्या होगा, वहाँ का जो झंझनाहट है या सेंसिटिविटी वो थोड़ा कम हो जाएगा और बच्चा पीसफुली फीड कर पाएगा। दूसरा चीज, बिकॉज आपका बच्चा बड़ा है, आप लोग ठंडे कैरेट स्टिक, मूली के स्टिक फ्रिज में रख सकते हो, वो बच्चे को थोड़ी देर चबाने के लिए दे सकते हो, अगेन अ सूदिंग इफेक्ट, और फिर बच्चे को फीडिंग के लिए ले सकते हो। फीडिंग सेशन के बीच में भी अगर बच्चा काटता है तो आप लोग ये जो ठंडा कपड़ा है वो फीडिंग सेशन के बीच में भी बच्चे के मुंह के अंदर घुमा सकते हो, तो भी बच्चे को काफ़ी ज़्यादा सूदिंग इफेक्ट मिल जाता है। अगर आपका बच्चा टीदर लेता है तो आप लोग बच्चे को टीदर दे सकते हो। We always prefer home teether, जैसे कैरेट या मूली। बट अगर आप बच्चे को नॉर्मल टीदर देते हो तो थोड़ी देर के लिए टीदर देते हो चबाने के लिए। सो breastfeeding आधा किया, बच्चे ने काटा, आपने डिटैच किया, बच्चे को थोड़ी देर के लिए टीदर दे दिया, चबाने दो और फिर वापस आप बच्चे को फीड करा सकते हो, वो भी चलेगा।
नेक्स्ट थिंग जो आप लोग को ध्यान में रखना है, जब भी बच्चा बाइट करता है, ऑब्जर्व द वुंड। याद रखो ऑल ऑफ यू, घी लगाना घर पे घर पे it's not a solution always. अगर आपको डीप वुंड है तो आपको माइट बी मेडिकल हेल्प लगेगा। सो, आपको प्रॉपर वे में वुंड हील होने तक शायद से ब्रेक लेना पड़ सकता है from a direct feeding. The way I told you, nipple protector use कर सकते हो, एक्सप्रेस करके बच्चे को दे सकते हो, बट अगर वुंड बहुत ज़्यादा डीप है तो it's good to go on a break दो दिन के लिए। सो, दो दिन के लिए बच्चा ब्रेस्ट पे नहीं आएगा, एक्सप्रेस किया हुआ दूध पिएगा या nipple शील्ड से दूध पिएगा, डायरेक्ट nipple पे लैच नहीं करेगा। तो फिर आप लोग को ऑब्जर्व होगा कि दो दिन में वो वुंड हील हो जाता है and then you can go ahead with the whole thing. Okay, last but not the least, observe the latch. The very fact बच्चा बाइट कर रहा है यहाँ पे कहीं पे, मतलब बच्चे का लैच छूट गया है। तो आप एकदम इनिशियल breastfeeding डेज में कैसे लैच को ऑब्जर्व करते थे, वैसे वापस एक बार लैच को ऑब्जर्व करना शुरू कर दो। अगर आपको लगता है कि बच्चा लैच गलत कर रहा है तो फिर वापस डिटैच एंड वापस फीडिंग। सो baby biting आप लोग अवॉइड कर सकते हो। ये सारे टिप्स एंड ट्रिक्स याद रखो ममाज लोग। Breast is best and breast feeding is best feeding आपके बच्चे के लिए। We respect your decision but at the same time जो चीज़ थोड़े सी चीज़ें इधर उधर करने के बाद आप लोग आप पेन फ्री breastfeeding कर सकते हो, देन वाई नॉट। तो ये सारे टिप्स याद रखो, अपना breastfeeding का जर्नी और ज़्यादा स्मूथ करो। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, लाइक करना, कमेंट करके हम लोग को बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा और क्या आप लोग इस वीडियो की तलाश में थे। एंड यस, बेल आइकन को हिट करना ताकि आपको सारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you so much all of you, have a great time and bye.